25 मार्च 2023 को सामाजिक विज्ञान का एग्जाम है, इसलिए मैं आपको इस वीडियो में लोकतांत्रिक राजनीति भाग टू के नाम से जो आपकी बुक है, जिसमें टोटल आठ पार्ट हैं, इन सभी पाठों के महत्वपूर्ण एक एक नंबर वाले क्वेश्चन इस वीडियो में करवाऊंगा ताकि आप अपने एग्जाम के अच्छे से तैयारी कर सकें। पहला क्वेश्चन है 1970 और उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में कितने संशोधन किए गए? तो आंसर है इसका चार। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका की आबादी में ईसाई लोगों का हिस्सा कितने प्रतिशत है? तो आंसर है सात प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ? तो आंसर है 1948 में। बेल्जियम की राजधानी कहाँ है? तो आंसर है ब्रुसेल्स। तमिलों की श्रीलंका में कितने प्रतिशत जनसंख्या है? तो आंसर है इसका 18 प्रतिशत। शासन के विभिन्न अंग कौन से होते हैं? तो आंसर है विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ चुना गया? तो आंसर है ब्रुसेल्स। अगला क्वेश्चन है, बेल्जियम में सामुदायिक सरकार का चुनाव कौन करता है? तो आंसर है एक ही भाषा बोलने वाले लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस देश को बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध का सामना करना पड़ा? तो आंसर है इसका श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आंदोलन का नेतृत्व मार्टिन लूथर ने किया? तो आंसर है नागरिक अधिकार आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका में सिंहली भाषा को कब राजभाषा घोषित किया गया? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। बेल्जियम का कितना हिस्सा फ्लेमिश में रहता है? तो आंसर है उनसठ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, 22 भाषाओं को भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में रखा गया है? तो आंसर है आठवीं अनुसूची में। उन्नीस सौ सैंतालीस के ऐसे तीन राज्यों के नाम बताएं जो आज बदल गए हैं। तो आंसर है संयुक्त प्रांत, हैदराबाद और बंबई। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना किस वर्ष भारत का नया राज्य बना? तो आंसर है 2014 में। केंद्र और राज्यों के बीच विधायी अधिकारों को कितने हिस्सों में बांटा गया है? तो आंसर है तीन। राज्य सूची के तीन विषय बताइए। तो आंसर है पुलिस, स्थानीय शासक और कृषि। यहां पर शासक नहीं, शासन आएगा। अगला क्वेश्चन है, समवर्ती सूची के तीन विषय बताइए। तो आंसर है शिक्षा, वन, मजदूर संघ। अगला क्वेश्चन है, संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो आंसर है केंद्र सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची का नहीं है? तो आंसर है पुलिस। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची का है? तो आंसर है विदेशी मामले।
अगला क्वेश्चन है, समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार किसके पास है? तो आंसर है केंद्र सरकार और राज्य सरकार। भारत में किस भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया है? तो आंसर है कोई भाषा नहीं, यानी कि किसी भाषा को नहीं दिया गया। भारत की किस भाषा को राजभाषा माना गया है? तो आंसर है हिंदी। अगला क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक कब पास हुआ? तो आंसर है उन्नीस सौ बानवे में। कौन सा देश साथ लेकर चलने वाले संघ का उदाहरण है? तो आंसर है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीटर नॉर्मन कौन था? तो आंसर है पीटर नॉर्मन ऑस्ट्रेलिया का धावक था। अगला क्वेश्चन है, स्वीडन और जर्मन, जर्मनी में किस प्रकार का समाज है? तो आंसर है समरूप समाज। उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ तक अमेरिका में कौन सा आंदोलन चला? तो आंसर है नागरिक अधिकार आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समरूप समाज किसे कहते हैं? तो आंसर है एक ऐसा समाज जिसमें सांप्रदायिक, जातीय या सांस्कृतिक विभिन्नताएं ज्यादा ज़्यादा यहाँ पर ज़्यादा आएंगे, ज़्यादा गहरी नहीं होती हैं। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अड़सठ के ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? आंसर है आंसर है इसका मैक्सिको सिटी। अगला क्वेश्चन है, एफ्रो अमेरिकी कौन थे? तो आंसर है एफ्रो अमेरिकी उन अफ्रीकी लोगों के वंशजों के लिए प्रयुक्त होता है जिन्हें सत्रहवीं सदी से लेकर उन्नीसवीं सदी के शुरुआत तक अमेरिका में गुलाम बनाकर लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्वेत शक्ति आंदोलन उभरा उन्नीस सौ छियासठ में। श्रीलंका में सामाजिक बंटवारा किस आधार, किस पर आधारित है? तो आंसर है भाषा पर। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन की सरकार तथा राष्ट्रवादियों के बीच आयरलैंड का समझौता कब हुआ? तो आंसर है उन्नीस सौ अठानवे में। भारत के पंचायत और नगर पालिकाओं के सदस्यों का कितना भाग महिलाओं के लिए आरक्षित रखा गया है? तो आंसर है एक बटे तीन भाग। अगला क्वेश्चन है, भारत में महिला साक्षरता दर कितनी है? तो आंसर है पैंसठ पॉइंट चार प्रतिशत वर्ष दो हज़ार ग्यारह में जो गणना हुई थी उसके अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म को राजनीति से कभी भी अलग नहीं किया जा सकता, ये शब्द किसके, किसने कहे? तो आंसर है महात्मा गांधी ने। अगला क्वेश्चन है, स्थानीय स्वशासन सरकार में कितने प्रतिशत स्थान स्त्रियों के लिए आरक्षित है? तो आंसर है तैंतीस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेडेरो, फेडेकोर नामक संगठन किस देश का है? तो आंसर है बोलीविया का। अगला क्वेश्चन है, मेवात विकास सभा की स्थापना कब हुई? तो आंसर है दो हज़ार में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसपीए ने किसे अंतरिम सरकार का प्रधानमंत्री चुना? तो आंसर है गिरजा प्रसाद कोइराला को। अगला क्वेश्चन है, नेपाल में लोकतंत्र दोबारा कब बहाल हुआ? तो आंसर है इसका अप्रैल 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाम सेफ क्या है? तो आंसर है सरकारी कर्मचारियों का संगठन। अगला क्वेश्चन है, पानी के निजीकरण के खिलाफ किस देश में आंदोलन हुआ? तो आंसर है बोलीविया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी का गठन कब हुआ? इसका चुनाव चिन्ह क्या है? तो आंसर है 1980 में गठन हुआ था और इसका चुनाव चिन्ह जो है कमल का फूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो आंसर है अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2006 में भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजनीतिक दल थे? तो आंसर है छह। अगला क्वेश्चन है, असम यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट की स्थापना कब हुई? तो आंसर है वर्ष 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवसेना का गठन कब हुआ? तो आंसर है इसका तो आंसर है इसका 1966 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड मुक्ति मोर्चा का गठन कब हुआ? तो आंसर है 1973 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में चुनाव आयोग में नाम पंजीकृत कराने वाले दलों की संख्या कितनी है? तो आंसर है 750 से ज्यादा। बांग्लादेश के किस प्रसिद्ध अर्थशास्त्री को नोबेल पुरस्कार मिला? तो आंसर है मोहम्मद यूनुस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रहवीं लोकसभा चुनाव 2019 के बाद केंद्र में किस गठबंधन की सरकार बनी? तो आंसर है राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन एनडीए। अगला क्वेश्चन है, भारत डैश का एक उदाहरण है। तो आंसर है बहुदलीय व्यवस्था का एक उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, चीन डैश का एक उदाहरण है। तो आंसर है एक दलीय व्यवस्था का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड डैश का एक उदाहरण है। तो आंसर है दो दलीय व्यवस्था का एक उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, पुष्प और तृण किस राजनीतिक दल का प्रतीक है? तो आंसर है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस का। अगला क्वेश्चन है, ऐसा संगठन जो चुनाव लड़ने और सरकार पर राजनीतिक सत्ता प्राप्त करने के उद्देश्य से काम करता है कहलाता है। तो आंसर है राजनीतिक दल। अगला क्वेश्चन है, वह दल जिसका प्रभाव किसी क्षेत्र विशेष में होता है कहलाता है। तो आंसर है क्षेत्रीय दल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समकालीन विश्व में शासन का एक प्रमुख रूप क्या है? तो आंसर है लोकतंत्र। अगला क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक व्यवस्था किस पर निर्भर होती है? तो आंसर है राजनीतिक समानता पर। अगला क्वेश्चन है, व्यक्ति की गरिमा और स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के मामले में सरकार का कौन सा रूप सबसे अच्छा माना गया है? तो आंसर है लोकतंत्र।
अगला क्वेश्चन है, किसी एक क्षेत्रीय दल का उदाहरण दीजिए, तो आंसर है शिवसेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश में लोकतंत्र के विस्तार की चुनौती है? तो आंसर है चीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका में व्यवहारिक रूप से अभी भी कौन सी शासन व्यवस्था है? तो आंसर है एकात्मक। अगला क्वेश्चन है, बेल्जियम में कौन सी दो भाषाओं की प्रधानता है? तो आंसर है डच और फ्रेंच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रीलंका के किन दो समुदायों के बीच टकराव ने गृह युद्ध को बढ़ावा दिया? तो आंसर है तमिल और सिंहली। तो ये थे आपके क्लास टेंथ के सामाजिक विज्ञान सब्जेक्ट के लोकतांत्रिक राजनीति भाग टू के किताब से सभी आठ पाठों के एक एक नंबर वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।